परिचय ये दीवाली का समय है वानी अपने घर के सामने मुम्बतिया जला रही है उसके पास तीस मुम्बतियां हैं वो उन्हें पांच पंक्तियों में लगाना चाहती है वो जानना चाहती है कि एक पंक्ति में कितनी मुम्बतियां लगानी चाहिए वो जल्दी से गड़ना करती है और प्रत्येक पंक्ति में छे मुम्बतियां लगाने का निश्चह करती है बच्चो इस बाट में हम गुणन तथा भाग के बारे में और अधिक जानेंगे आओ सीखें गुणन की क्रियाओं को करना भाग की क्रियाओं को करना गुणन जूड को दोहराना गुणन होता है उधारन के लिए पांच कुर्सियों के पैरों की कुल संख्या पता करने के लिए हम चार को पांच बार जोडेंगे क्योंकि प्रतीक कुर्सी में चार पैर होते हैं चार जमाचार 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 बराबर बीस अन्ने शब्दों में संख्या 4 में संख्या 5 का गुणन करने पर 20 फ्राप्ट होता है हम इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं कि 5 गुणा 4 बराबर 20 गुणन के लिए ये चिन्हें लगाते है पहली संख्या 5 गुणन कहलाती है दूसरी संख्या 4 गुणन कहलाती है और गुणन का परिणाम गुणन फल कहलाता है गुणन के कुण आओ अब हम गुणन के कुछ गुणों के बारे में जानते हैं इन बिंदूओं को देखें ये तीन पंक्तियों में हैं प्रतेक पंक्ति में पांच बिंदू हैं हम बिन्दूओं की कुल संख्या कैसे पता लगा सकते हैं? जी हाँ, हम पांच को तीन बार चोड़ते हैं. दूसरे शब्दों में हम पांच गुणा तीन का आंकलन करते हैं. हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, तीन गुणे पांच जो की पंद्रा होता है. आओ, हम पंद्रा बिन्दूओं के विभिन विन्यासों को देखते हैं. सभी बिन्दूओं को पंद्रा बिन्दूओं की एक पंक्ति में लगाया जा सकता है. एक गुणा पंद्रा बराबर पंद्रा प्रतेक बिंदू को एक बिंदू की पंधरा पंक्तियों में लगाया जा सकता है पंधरा गुणा एक बराबर पंधरा प्रतेक बिंदू को तीन बिंदू की पंधरा पंक्तियों में लगाया जा सकता है पंधरा गुणा तीन बराबर पंधरा एक गुणा पंद्रा बराबर पंद्रा होता है पंद्रा गुणा एक बराबर पंद्रा होता है पांच गुणा तीन पंद्रा होता है और तीन गुणा पांच भी पंद्रा होता है दो की गुणन सारणी जब हम गुणन के तथियों का इस्मरण करते हैं तब गुणन करना आसान हो जाता है। गुणन के तत्थे गुणन सारणीों में दिये होते हैं। चलो, दो की गुणन सारणी से प्रारंब करते हैं। 2 गुण 1, 2 होता है, 2 गुण 2, 4 होता है, 2 गुण 3, 6 होता है, 2 गुण 4, 8 होता है, 2 गुण 5, 10 होता है, 2 गुण 6, 12 होता है, 2 गुण 7, 14 होता है, 2 गुण 8, 16 होता है, दूगुण 9, 18 होता है 2गुण 10, 20 होता है 3 से 10 तक की गुणन सारणी आव अब हम 3 से 10 तक की संख्याओं की गुणन सारणी को जानते हैं चलो, 3 की सारणी से प्रारंब करते हैं अब चार की सारणी, पांच की सारणी, छै, साथ, आठ, नौ तथा दस की सारणियां. आओ खेलें. संख्याओं का गुड़न करके सही विकल्पूं को उठा कर उनके संगत बक्सों में रखें. एक अंक वाली संख्याओं का गुड़न. एक फल के कटोरे में छै सेब रखे हैं. इस प्रकार के तेरा कटोरों में कितने सेब होंगे? इसका उत्तर पता लगाने के लिए हमें तेरा का गुणा 6 से करना होगा. तेरा को दस जमात 3 के रूप में लिखते हैं. दस और 6 का गुणा करते हैं. इसके बाद तीन और 6 का गुणा करते हैं. फिर दोनों को जोड़ देते हैं 10 गुणा 6, 60 होता है तथा 3 गुणा 6 बराबर 18 होता है अब 60 और 18 का जोड़ करने पर 78 प्राप्त होगा अताह 13 कटोरों में 78 फल रखे होंगे उधारन 75 का 6 से गुणा करते हैं संख्याओं को एक दूसरे के नीचे रखते हैं 5 का 6 से गुणा करते हैं 5 गुणा 6, 30 होता है 6 के नीचे 0 तथा 7 के उपर 3 रखते हैं अब 7 का 6 से गुणा करते हैं 7 गुणा 6, 42 होता है 42 और 3 को जोड़ते हैं 7 के नीचे 45 लिखते हैं उत्तर 450 होता है भाग के कुण? भाग गुणा का ठीक उल्टा होता है ये घटाने की प्रक्रिया को दोहराना होता है आओ, अब हम भाग के बारे में और जानते हैं इस चित्र को देखें बगीचे में 24 गमले हैं अगर माली बगीचे में रखे गमलों को चार पंक्तियों में लगाता है तो बताईए प्रत्येक पंक्ति में कुल कितने गमले होंगे? आए, हम चरण पद्ध तरेके से इसे देखते हैं प्रत्येक पंक्ति में 6 गमले होंगे आए, देखें कैसे? माली पहली पंक्ति में 6 गमले लगाता है अब उसके पास 18 गमले बचते हैं वो दूसरी पंक्ति में 6 गमले लगाता है अब उसके पास 12 गमले बशते हैं वो तीसरी पंक्ती में 6 गमले लगाता है अब उसके पास 6 गमले बशते हैं वो चौती पंक्ती में भी 6 गमले लगाता है अब उसके पास कोई भी गमला नहीं बशता है अन्य शब्दों में 24 घटा 6 घटा 6 घटा 6 घटा 6 बराबर 6 ने होगा माली ने 24 गमलों को 4 पंक्तियों में बाटा है जिससे प्रत्यक पंक्ति में 6 गमले रखे हैं हम इस इस्थिती को ऐसे लिख सकते हैं 24 को 4 से भाग देने पर 6 प्राप्त होता है ये भाग का चिन है संख्या 24 भाचे है 4 भाजक है तथा 6 भाग फल है उधारण 18 लड़कियों को एक बस में बिठाना है एक सीट पर दो लड़कियां बैठ सकती हैं तो बताएए कि बस में कम से कम कितनी सीटें होनी चाहिए चलिए देखते हैं सबसे पहले तो लड़कियों को दो के समोहों में बाटते हैं कुल 9 समोहों बनते हैं इसलिए बस में कम से कम 9 सीटे होनी चाहिए हम उपयुक्त समस्या को इस प्रकार से भी लिख सकते हैं अठारा भाग दो बराबर 9 आओ खेलें संख्याओं का भाग करके सही विकल्पों को उठा कर उनके संगत बक्सों में रखें हमने क्या चर्चा की जोड को दोहराना गुणन होता है गुणने वो होता है जिसको किसी संख्या से गुणन किया जाए गुणक गुणन करने वाली संख्या होती है गुणन का परिणाम गुणन फल कहलाता है घटाने को दोहराना भाग होता है भाज्ये वो होता है जिसका किसी संख्या से भाग किया जाए भाजक भाग करने वाली संख्या होती है भाग का परिडाम भाग फल कहलाता है